बिजनेस वुमन नीता अंबानी अपने बेस्ट फैशन सेंस के लिए जानी जाती है। उनके पास साड़ियों से लेकर ज्वेलरी का एक अमेजिंग कलेक्शन है जो भारत की समृद्ध विरासत की कहानी बताता है। उनके क्लोजेट महंगे डायमंड, गोल्डन और एमराल्ड ज्वेलरी से भरा हुआ है, जिन्हें वो अपने आउटफिट्स के साथ मिक्स एंड मैच करना पसंद करती है। पिछले कुछ सालों से वो अपने फैमिली इवेंट में जब भी बाहर निकलती है तो उनका बेस्ट फैशन सेंस देखने को मिलता है। हाल ही में अपने बेटे के प्री वेडिंग फंक्शन के बाद नीता अंबानी को मिस वर्ल्ड दो हज़ार चौबीस प्रतियोगिता में मुगल बादशाह की ज्वेलरी पहने हुए देखा गया और उनकी इस ज्वेलरी कलेक्शन ने हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींच लिया। नौ मार्च को नीता अंबानी मुंबई में आयोजित मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता के लिए हथकरघा साड़ी में नजर आई। उनके परोपकारी कार्यों के लिए उन्हें beauty with person humanitarian award से सम्मानित किया गया। हालांकि इस दौरान हर किसी की निगाहें उनके बाजूबंद पर ठहर गई, जो वास्तव में मुगल सम्राट शाहजहां की कलगी थी। जी हाँ, एक फैन पेज से ये दावा किया गया है कि नीता जी के इस महंगे पीस की कीमत करीब दो सौ करोड़ रुपए थी। एक इंस्टा पेज टोफोफिलिया के अनुसार ज्वेलरी की हाइट तेरह दशमलव सात सेंटीमीटर और चौड़ाई उन्नीस दशमलव आठ सेंटीमीटर थी और ये गोल्डन से बना हुआ था, जिसमें डायमंड, रूबी और स्पिनल्स जड़ा हुआ था, जो भारतीय ज्वेलर्स द्वारा अपनाई गई पच्ची का काम तकनीकी का उपयोग करके यूरोपीय क्लास सेटिंग की कॉपी करने का प्रयास है। रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इस ज्वेलरी का खूबसूरत पीस आखिरी बार दो हज़ार उन्नीस में नीलामी में बेचे जाने से पहले ए आई थानी कलेक्शन में देखा गया था। मिस वर्ल्ड दो हज़ार चौबीस के फिनाले के लिए रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन नीता जी ब्लैक कलर की बनारसी साड़ी पहने हुए नजर आई, जिसे मशहूर फैशन डिजाइनर मनीष मल्होत्रा ने डिजाइन किया था। यह साड़ी पूरी तरीके से स्वदेश इंडिया के तहत दक्षिण भारत के हस्तशिल्पों के द्वारा तैयार की गई थी, जिसके प्रत्येक धागे और पैटर्न के पीछे मास्टर शिल्पकार मोहम्मद इस्लाम की पैंतालीस दिनों की कड़ी मेहनत थी। नीता जी की साड़ी पर जाल पैटर्न बनाया गया था, जिसकी एक एक डिटेल में फ्लोरल एम्ब्रॉयडरी की गई थी। वहीं इस वर्क को सजाने के लिए सोने के तारों का इस्तेमाल किया गया था, जिसके कारण इसकी रॉयल्टी दोगुनी हो गई थी। साड़ी की बॉर्डर में गोल्डन गोटा पट्टी के साथ साथ छोटे छोटे पैच डिजाइन किए गए थे, जो कि काफ़ी खूबसूरत थे। नीता जी ने इस साड़ी को सेम कलर के कॉम्बिनेशन के डिसेंट कट वाले ब्लाउज के साथ पेयरअप किया था, जिसकी आस्तीन पर गोल्डन गोटा पट्टी थी। इस ब्लैक साड़ी के साथ नीता जी ने गले में कोई नेकलेस नहीं पहना था, जिसकी वजह से उनके इयररिंग्स अट्रैक्शन पॉइंट थे। दरअसल नीता अंबानी ने दोनों कानों में चेन इंस्पायर्ड झुमके कैरी किए थे, जो कि पोल्की और रूबी मेड थे। उन्होंने अपने हाथों पर गोल्ड से बने जड़ाऊ कंगन पहने थे और इसी के साथ एक बाजूबंद भी पहना था, जो काफ़ी रॉयल था।
जब इस बारे में थोड़ी सी रिसर्च की गई तो पता चला कि उनकी जो बाजूबंद थी वो वास्तव में मुगल सम्राट शाहजहां की कलगी थी। दोस्तों, आपको नीता जी का यह लुक कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.